इंडिया में ज़्यादातर लोग उधार में पैसे लेते हैं और पैसे वापस नहीं करते। अगर आपका भी ऐसा कुछ हुआ है और अगर आप पैसा नहीं वापस ले पा रहे हैं, पैसे वसूल नहीं कर पा रहे हैं, तो इस video पर बने रहिए, क्योंकि इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे और किन किन तरीके के मदद से और कैसे पैसे को आप वसूल सकते हैं, कैसे उधार में दिए गए पैसों को आप ले सकते हैं, उन सब के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज और स्वागत करते हैं आपको हमारे इस यूट्यूब के चैनल पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करिए, video को लाइक करिए, video अच्छा लगे तो आप किसी भी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो चलिए video में आगे बढ़ते हैं। जैसे ही कोई व्यक्ति पैसा लेता है तो पैसा लेने के बाद वे भूल जाते हैं। ऐसा लगता है कि वे पूरी तरह से भूल चुका है कि उन्होंने किसी से उधार भी लिया है और उन्हें पैसे वापस भी करना है। ज़्यादातर यही होता है और इसकी वजह से उन्हें जो भी व्यक्ति पैसा उन्हें देता है वे पैसा नहीं ले पाते या फिर वसूल नहीं सकते हैं, या फिर वसूलने के लिए बार-बार वहाँ पर जाते हैं लेकिन फिर भी उनको पैसा नहीं मिलता है। तो ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए और किन-किन तरीके से उन्हें पैसे लेने के तरीके उन्हें पता होनी चाहिए। पॉइंट नंबर वन है कि आप उनसे थोड़े-थोड़े पैसे वसूलें। जैसे कि मान लीजिए कि अगर आप, अगर आपने उनको फिफ्टी थाउजेंड अगर आपने उधार में दे दिया है तो अगर आप, अगर वो व्यक्ति पचास हज़ार रुपये एक साथ में अगर पैसा नहीं वापस कर पा रहे हैं तो आप उनसे थोड़े-थोड़े यानी कि टुकड़ों-टुकड़ों में आप पैसे उनसे ले सकते हैं। जैसे कि ईएमआई होता है, जो हर महीने में ईएमआई पेमेंट होता है, इजी मंथली जो पेमेंट होता है, उन तरीके को इस्तेमाल करके आप भी अपने जो भी पैसे हैं उसे आप वसूल सकते हैं। जैसे कि अगर पचास हज़ार है तो आप उनसे महीने के पाँच हज़ार ले सकते हैं, महीने के चार हज़ार रुपये ले सकते हैं, महीने के तीन हज़ार रुपये आप उनसे वसूल सकते हैं। अगर वो व्यक्ति मान जाता है इस तरह से कि हाँ ठीक है, जो पचास हज़ार रुपये मैं आपको महीने में दे दूंगा या फिर मैं हफ्ते में आपको कुछ पैसा मैं आपको हफ्ते हफ्ते में पेमेंट करते रहूँगा, तो इस तरीके से जो भी पैसा है आप उनसे महीने में, हफ्ते में, या फिर हो सके तो डेली या फिर क्वार्टरली में या फिर आप हफ्तेली में उनसे आप वहाँ से वसूल सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा तरीका है और ज़्यादातर लोग जब पैसा नहीं वापस कर पाते हैं तो वैसे व्यक्ति ऐसे ही तरीके से यानी कि टुकड़ों में पैसे को वापस कर देते हैं और पैसा वसूल भी हो जाता है। पॉइंट नंबर टू है कि आप सुबह का टाइम उनके पास जाइए पैसे वसूलने के लिए। ज़्यादातर लोग सुबह का टाइम में घर में होते हैं और घर में होने के बाद भी जब आप उनसे वहाँ पर विजिट करने के लिए जाते हैं सुबह का टाइम में, तो ज़्यादातर चांसेस होता है कि पैसा आपका वसूल जाएगा, क्योंकि जब सुबह का टाइम कोई विजिट करता है या फिर जब सुबह का टाइम में कोई पैसा मांगने के लिए जाता है तो उनके परिवार को, उनके फैमिली को भी अच्छा नहीं लगता है कि सुबह सुबह के टाइम में कोई आ गया पैसा मांगने के लिए या फिर वसूलने के लिए या फिर पैसे के लिए आ गया। तो ऐसे में ज़्यादातर चांसेस होता है कि पैसा आपको मिल जाएगा। वहीं पर सुबह का टाइम में उनका जो अड़ोस पड़ोस को भी जो भी घर के जो आदमी होते हुए सब अपने घर में होते हैं सुबह का टाइम में। ऐसे में अगर आप पैसा वसूलने के लिए जाते हैं तो उनका भी इज्जत का धज्जियाँ उड़ने लगता है और उन्हें भी लगता है कि अरे मेरे पड़ोस वालों को भी पता चल गया कि मैंने पैसे उधार में लिए हैं, या फिर मैंने अड़ोस वाले भी पता चल गया कि मेरे पैसे मैंने उधार में लिए हैं और ये पैसे वसूलने के लिए आए हैं। तो इनसे उनको एक मतलब शर्मिंदा महसूस होता है और उनको भी अच्छा नहीं लगता है। इसके साथ ही साथ उनके जो फैमिली है, फैमिली के मेम्बर्स है, उन्हें भी अच्छा नहीं लगता कि कोई व्यक्ति सुबह का टाइम में आकर उनको उठाएगा और पैसा के बाद बताएगा कि आपने उधार में पैसा लिया, अभी तक दिया नहीं है, कब पैसे देने वाले हो, अभी पैसा दोगे क्या या फिर नहीं दोगे। तो इस तरह से उनको एक शर्मिंदा महसूस होता है, जिससे बहुत ही मतलब ज़्यादा चांसेस होता है कि हाँ सुबह का टाइम में अगर आप पैसे वसूलने के लिए जाते हैं या फिर पैसे के लिए आप जब उनके पास जाते हैं तो जो भी व्यक्ति पैसा लिया है, जो भी पैसा उधार में लिया गया है, उन पैसों को वापस कर सकता है। तो आप इस टाइम में अगर आप पैसा वसूलने के लिए जाते हैं तो पैसा वसूलने की चांसेस ज़्यादा है, उस वक्त आपको पैसा मिल सकता है। पॉइंट नंबर थ्री है कि आप उन्हें टाइम दीजिए कि आप इतने दिन के बाद पैसा वापस कर दीजिए। जैसे कि कई सारे ऐसे व्यक्ति है पैसा लेने के बाद वे वापस नहीं करते हैं, उनका आर्थिक स्थिति अच्छा नहीं है या फिर वो उनका फितरत है कि पैसा लेकर वे वापस नहीं करते हैं। तो ऐसे व्यक्ति को आप उनको टाइम दे सकते हैं कि ठीक है, आप तीन महीने के बाद मुझे पैसा वापस कर दीजिए, अगले छः महीने के बाद आप मुझे पैसा वापस कर दीजिए, या फिर एक महीने के वापस एक महीने के बाद मुझे पैसा वापस कर दीजिए। उन्हें अगर आप इस तरह के टाइम देते हैं, एक डेडलाइन देते हैं, तो ज़्यादातर चांसेस हो सकता है कि वे पैसे आपको वापस कर देगा, क्योंकि उन्हें एक टाइम मिल जाता है कि पैसे उनको अरेंज करने में, पैसा उनको एडजस्ट करने में, जिससे पैसा वापस मिल सकता है। तो आप उनको एक टाइम ज़रूर दें, उन्हें एक मौका दीजिए कि ठीक है, आपको आपके पास इतना दिन का समय है, आप पैसा वापस जल्द से जल्द कर दीजिए। पॉइंट नंबर फोर है कि आप उनका कुछ भी कीमती जो सामान है उसे आप जब्त कर लीजिए, उसमें आप अपना दखल अंदाजी करें, जिससे उनको लगे कि हाँ सच में उन्होंने पैसा उधार में लिया है और कोई व्यक्ति है जो उनका अपना पर्सनल सामान, अपना पर्सनल जो भी चीज़ें हैं, कोई व्यक्ति उनका दखल अंदाजी कर रहा है, किस वजह से कर रहा है कि हाँ उन्होंने पैसा लिया है, इस वजह से उनका जो ये सामान है वो दखल अंदाजी कर रहा है, वो जब्त कर रहा है, ले ले रहा है। तो इस तरह में क्या होता है कि उनको उनका अंदर एक अजीब सा फीलिंग होता है कि अरे मेरे सामान कोई ले ले रहा है, कोई ले लेगा, कोई जब्त कर लेगा, जिसकी वजह से जो भी पैसा उन्होंने उधार में लिया है वह वापस कर सकता है। वहीं पर इस तरह से पैसा ज़्यादातर मिल जाता है, क्योंकि जैसे कि मान लीजिए कि उनका बाइक है तो आप बाइक को जब्त कर लीजिए, आपका बाइक पकड़ लीजिए, ठीक है आप बाइक रख दीजिए मेरे पास, वरना अगर आप पैसा जब देंगे तब बाइक आप ले जाइए वापस, अगर आप नहीं देते तो बाइक में रख लूँगा, या फिर मैं आपका कार रख लूँगा, आपका बाइक रख लूँगा, आपका जो भी सामान है, मैं घर का जो भी कुछ सामान ऐसा है तो आप उसे भी लेके रख सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप जब्त करते हैं, जब आप दखल अंदाजी करते हैं तो उनका फैमिली को भी अच्छा नहीं लगता है, उन्हें भी अच्छा नहीं लगता है। अगर उनके पास पैसा है उस वक्त तो वो तुरंत के तुरंत आपके मुंह पर पैसा मार देगा, तुरंत के तुरंत आपका जो भी पैसा है उसी वक्त आपको मिल जाएगा। तो आप ये भी ट्राई कर सकते हैं कि उनका जो भी कीमती सामान है उसे आप जब्त करें, अपनी दखल अंदाजी वहाँ पर रखें, तो शायद आपका पैसा उस वक्त मिल सकता है। नंबर फाइव में है कि अगर आपने अभी तक कोई भी एग्रीमेंट नहीं किया है तो ऐसे वक्त में आपको एक एग्रीमेंट कर लेना चाहिए कि उन्होंने आपसे पैसा लिया है या फिर आपने उनको कर्ज दिया है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो भी एग्रीमेंट है, ये इस एग्रीमेंट के मदद से आप पैसे को जल्दी से जल्दी वसूल सकते हैं।
हो सकता है अगर आप कहीं पर भी कुछ क्लेम करते हैं या फिर कहीं पर भी कुछ कानूनी कानूनी जो कार्रवाई करते हैं तो उस वक्त भी आप जीत पाएंगे और आपका जो भी पैसा है ये उस वक्त आपको रिकवर हो जाएगा। तो ऐसे में हो सके तो आप एग्रीमेंट कर लीजिए। अभी तक अगर आपने एग्रीमेंट नहीं कर रखे हैं तो आप उनसे एग्रीमेंट करवा लीजिए कि हाँ उन्होंने पैसा लिया है, इतना ब्याज है, इतने दिन में पैसा वापस करने वाला है, इतने दिन में पैसा वापस कर देगा। तो इस तरह के अगर एग्रीमेंट होता है तो आपका चांसेस है कि आपका पैसा सेफ है, सुरक्षित है, कभी ना कभी आपका ये पैसा मिल जाएगा। बिना एग्रीमेंट के पैसा नहीं दीजिए, वरना आपका पैसा मिलने का कोई भी चांसेस नहीं है। आपका पैसा तुरंत का तुरंत फ्रॉड हो सकता है क्योंकि आप उसमें किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं कर पाएंगे। नंबर सिक्स में हम बताना चाहते हैं कि अगर आपने एग्रीमेंट कर लिया है तो आप उसके बाद या फिर एग्रीमेंट करने से पहले भी आप कुछ मीटिंग बुला सकते हैं। आपका जो भी नज़दीक में या फिर जो भी अड़ोस पड़ोस में जो भी अच्छे लोग हैं, जो भी बड़े लोग हैं, आप उनके पास एक मीटिंग रख सकते हैं, उनके पास एक विचार रख सकते हैं कि ये व्यक्ति मुझसे इतना पैसा लिया है, अभी तक वे वापस नहीं करे, उनको क्या किया जाए, किस तरह से उनसे पैसा वापस लिया जाए। वे जो व्यक्ति है वे सब मिल के कुछ एक विचार करेंगे और वहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आप इस तरीके से पैसा ले सकते हैं। उन्हें भी शर्मिंदा होगा कि ऐसे पैसा लेकर मुझे शर्मिंदा होना पड़ रहा है, मुझे विचार में जाना पड़ रहा है, मीटिंग करना पड़ रहा है, कुछ लोगों के पास उन्हें शर्मिंदा होना पड़ेगा। इस तरह से हो सकता है कि आपका पैसा भी आपको वापस कर देंगे और आपको पैसा जो भी आपने वहाँ पर उनका उनके पास जो भी आपने इन्वेस्ट किया है, जो भी पैसा आपने उनको उधार में दिए हैं, ये पैसा आपको वापस फिर से मिल जाएगा। नंबर सेवन में हम बताना चाहते हैं कि अगर एग्रीमेंट है तो आप कानूनी कार्रवाई करें, आप पुलिस केस कर सकते हैं। केस करने से क्या होता है कि जो भी पैसा आपने उनको उधार में दिए हैं ये पैसा उस वक्त मिल जाता है। लेकिन अगर आपके पास कुछ भी प्रूफ नहीं है और अगर आप उनके केस कर रहे हैं तो ये बहुत ही गलत है, क्योंकि आपके पास कुछ भी प्रूफ नहीं, बिना प्रूफ के आप केस करेंगे तो उल्टा आपको फंसा दिया जाएगा। इसलिए आपके पास एक एग्रीमेंट होनी चाहिए, कुछ भी कागज़ होना चाहिए या फिर कुछ गवाह होनी चाहिए जिससे लगे कि ठीक है आपने उनको पैसा दिया है, वरना वे आपको उल्टा केस कर सकता है कि आपने उनको उनके ऊपर गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इसलिए कानूनी कार्रवाई का भी आप देख सकते हैं। अगर हो सके तो आप इस तरीके से भी पैसा आप वापस ले सकते हैं। जो भी पैसा होता है, जो भी लोग पैसा उधार में लेते हैं, ये इसी कारण वजह से लेते हैं कि उनका आर्थिक स्थिति खराब हो चुका है या फिर उनको अर्जेंट पैसा की कुछ ज़रूरत है जिसके वजह से वे आपसे उधार में पैसा लिया है। वहीं पर अगर उनके पास पर्याप्त पैसे हैं और लग, आपको लगता है कि हाँ ये व्यक्ति पैसा दे सकता है, इसके पास पैसा अभी है, तो ऐसे वक्त आपको ज़रूर उनके पास जाना चाहिए। उनके पास जाने के बाद आप उनसे बात करें कि जो भी आपने पैसा उधार में लिया है मुझे वापस कर दीजिए, मुझे भी पैसे की ज़रूरत है, मेरा भी कुछ पैसे के काम आ पड़ा है, अब आप पैसा मुझे वापस कर दीजिए। अगर इंटरेस्ट ज़्यादा है, ब्याज ज़्यादा है, तो आप उनके उन ब्याज में कुछ परसेंटेज का आप डिस्काउंट भी दे सकते हैं। डिस्काउंट देकर आप इस केस को रफा दफा कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस चैनल को Subscribe करिए, वीडियो को लाइक करिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप किसी भी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो चलिए इस video को यहीं पर ख़त्म करते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।